Hey coders, Rajneesh Kumar this side from Pepcoding and आज हम बाई वीकली कॉन्टेस्ट सेवेंटी का क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन uh, नाम है minimum cost of buying candies with discount. तो एक बार देख लेते हैं प्रॉब्लम क्या कहती है और फिर इसके सॉल्यूशन के ऊपर बात करेंगे। देखो क्वेश्चन ये है कि आपको ना एक दुकानदार है, वो कुछ कैंडीज बेच रहा है डिस्काउंट पे। फॉर एवरी टू कैंडीज जो वो बेचता है, जो भी दो कैंडीज बेचता है उसके ऊपर वो थर्ड कैंडी free देता है। बट उसकी कंडीशन है, वो ऐसा बोलता है कि आप जो भी दो कैंडीज़ खरीदोगे ना, अगर आपने मान लो एक कैंडी खरीदी है कुछ दस रुपये में और दूसरी कैंडी आपने खरीदी है बारह रुपये में, ठीक, तो जो इन दोनों कॉस्ट में सबसे मिनिमम कॉस्ट है जो कि है मेरी टेन, तो आपको एक ऐसी कैंडी free मिलेगी जिसका कॉस्ट टेन से कम होना चाहिए। ऐसा लिखा हुआ ये रहा, customer can choose any candy to take away for free as long as the cost of the chosen candy is less than or equal to the minimum cost. यानी आप अगली कैंडी ज़ीरो से लेकर, मतलब ज़ीरो की तो क्या ही कैंडी होगी कोई, एक से लेकर दस के बीच में कोई भी पिक कर सकते हो, वो आप कोई भी पिक कर सकते हो। और आपको बताना है minimum cost of the two candies bought, ठीक है, जो भी ये तो इसमें एग्जाम्पल हो गया, जैसे कि one two three four, the customer buy candy two and three, अगर उसने टू और थ्री नाम के कैंडीज़ को खरीद लिया तो मिनिमम कॉस्ट आता है टू, यानी कि उसने वन वाले कैंडी को free में पिक कर लिया। ये एक तरीका है। अब आपको बताना है कि मिनिमम कॉस्ट है जिसके अंदर वो सारे कैंडीज़ खरीद पाएगा। देखो मिनिमम कॉस्ट क्या हो सकता है, मेरे को पता बेटर वे क्या है, मैं ना फोर और थ्री ये दोनों कैंडीज़ खरीदता हूँ, जिससे मुझे टू वाला कैंडी free में मिल जाएगा, और फिर वन वाला कैंडी खरीदता हूँ तो मुझे टोटल कॉस्ट कितना पे करना पड़ा, टोटल कॉस्ट कितना पे करना पड़ेगा इस सिनेरियो के अंदर, फोर प्लस थ्री, क्योंकि टू वाला कैंडी तो मुझे free में मिल गया, प्लस वन, तो टोटल कॉस्ट जो मैंने पे करी है वो हो गया four plus three that is seven, seven plus one eight. अगर मैं ऐसे चलता हूँ कि मैंने टू और थ्री को पिक कर लिया तो मेरे को टोटल कॉस्ट देना पड़ा five, five plus four equal to nine, तो इसमें मुझे नुकसान हो गया, यानी कि मुझे सारी कैंडीज़ एक रुपये महंगी पड़ गई, मैं उसको एक रुपये सस्ते पे खरीद सकता था। तो बेटर वे क्या हो सकता है इसको सॉल्व करने का, आप पता है क्या करो, एरे को कर लो सॉर्ट। सॉर्ट करने से ना एक फ़ायदा मिल जाएगा। सॉर्ट करने का फ़ायदा ये हो जाएगा कि जब मैं एरे को कर लेता हूँ सॉर्ट, इस एग्जाम्पल के लिए, ये एक एग्जाम्पल है, इसके अंदर समझते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इस एरे को सॉर्ट कर लेता हूँ, two two five six seven nine, मैंने इस एरे को कर लिया सॉर्ट। अब सॉर्ट करने पर मुझे इन कैंडीज़ को ख़रीदना है, तो मैं कैसे ख़रीदूँगा, मैं नाइन कैंडी खरीद लेता हूँ, नाइन कॉस्ट वाली, फाइव और सेवन कॉस्ट वाली, दोनों मिनिमम क्या आएगा सेवन। तो मुझे ये वाली कैंडी free में पड़ गई, ये वाली कैंडी मुझे free में पड़ी। फिर मैंने फाइव को ख़रीदा और टू को ख़रीदा और मुझे ये वाली कैंडी free में पड़ गई। तो मुझे टोटल कॉस्ट कितनी पड़ी, zero plus two plus five plus zero plus seven plus nine. तो टोटल कॉस्ट मेरी कितनी आती है, five plus two ten, ten plus nine seven nineteen, nineteen plus seven twenty five plus two seven, seven plus seven fourteen and fourteen plus nine ये हो जाएगा हमारे लिए ट्वेंटी थ्री। तो टोटल कॉस्ट आती है मेरी इतनी। आपको करना क्या था, पूरे एरे को सॉर्ट कर लेना। देख ले सॉर्टिंग सही हुई है, two two five six seven nine accurate है। Seven plus seven fourteen, fourteen plus six twenty and price three twenty three, बिल्कुल सही। <clears throat> अब इसको देखते हैं कोड कैसे करना है। कोड करने के लिए बहुत ही सिंपल लॉजिक। सबसे पहले मुझे, क्योंकि मैं एक वी एस कोड के अंदर कोड कर रहा हूँ, तो मुझे import java dot util dot star, यहाँ पर मैं पहले अपने पूरे एरे को सॉर्ट कर लेता हूँ। सॉर्ट करा, इसमें डाला मैंने अपना कॉस्ट। अब सॉर्ट करने के बाद लूप चला लेते हैं यहाँ पे, i equal to first n equal to cost dot length, i equal to n minus one और answer equal to zero. Better रहेगा कि मैं यहाँ पर वाइल लूप का इस्तेमाल करूँ where i greater than equal to zero होना चाहिए। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, सबसे पहले जो आंसर है उसके अंदर मैं पिक करूँगा कॉस्ट ऑफ आई को मैंने इसके अंदर ऐड करा plus cost of i minus one. But यहाँ पे एक छोटा सा ट्विस्ट है, ये cost of i minus one her bar add नहीं कर सकता मैं, अभी देखते हैं क्यों नहीं कर सकता। और क्योंकि मुझे जो थर्ड कैंडी होगी वो तो free मिल जाएगी, या यूँ कह लूँ लास्ट लास्ट से थर्ड कैंडी, ठीक है, बिल्कुल लास्ट से थर्ड कैंडी मुझे free मिलेगी, तो i minus equal to three कर देंगे। मेरा ये आंसर होना चाहिए, बट ये जो आंसर है ना ओवरफ्लो कर जाएगा। कब ओवरफ्लो कर जाएगा देखते हैं। अगर मेरे एरे का साइज ही सिर्फ एक है तो मुझे इस कैंडी को तो खरीदना ही पड़ेगा, और ये वाला कैंडी मैं कहाँ से लेकर आऊँ, है ही नहीं मेरे पास, राइट, है ही नहीं मेरे पास ये वाला कैंडी। तो तो इसके लिए मुझे यहाँ पे चेक लगाना चाहिए कि if i greater than zero है, अगर ऐसा होता है तो ये काम करो, और अगर ऐसा नहीं है तो उसकी जगह पर ज़ीरो ऐड कर दो, क्योंकि आप कोई कैंडी खरीद नहीं पाओगे, तो आप वहाँ पे ज़ीरो ऐड कर दो। आई माइनस थ्री करते रहो और लास्ट में अपना आंसर रिटर्न कर लो। एक बार इसे कंस्ट्रेंट्स को देख लेंगे, कहीं ऐसा तो नहीं है सारे कैंडीज़ को ऐड करने पर मेरा ओवरफ्लो हो जाएगा। कंस्ट्रेंट देखना चाहता हूँ, नहीं होगा ओवरफ्लो, क्योंकि कॉस्ट की वैल्यू मैक्स टू मैक्स कितनी हो सकती है मेरी, हंड्रेड हो सकती है। तो देखते हैं इंटीजर की रेंज को फ्लो तो नहीं कर रहा। मान लेते हैं एरे के अंदर सभी के सभी कैंडी सौ सौ प्राइस के पड़े हुए थे और मैंने सारी वैल्यू को ऐड कर लिया, ऐसा करेंगे नहीं, हमने सारी वैल्यू को ऐड कर लिया, तो भी मेरी मैक्सिमम कॉस्ट कितनी जाएगी, ten raise to power four, जो कि इंटीजर की रेंज में आता है, तो इंटीजर की रेंज को ओवरफ्लो नहीं कर रहा है ये। एंड ओ एन में ही हमारा पास हो गया है, तो बस इतना ही चाहिए था, सोल्यूशन ओ एन में पास होना चाहिए।
चलो आगे देखते हैं, यहाँ तक तो चल रहा है और पास भी हो गया कोड। तो ये था कोड। तो काफ़ी इजी सी प्रॉब्लम थी। अगर आपको ये कोड अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना। साथ ही साथ अगर आपको हमारी वीडियो में कुछ भी सही लगा हो, आपको लगा कुछ सीखने को मिला या कुछ नया पता लगा हो या वीडियो में कुछ कमी हो, तो वो हमें कमेंट के अंदर बताया करो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो कमेंट में लिख देना पसंद आ गया, that's simple, ठीक है। तो वीडियो में कमेंट में बताओ कि वीडियो आपको अच्छी लग रही है नहीं लग रही, ताकि पता चले कि यार आप वीडियो देख रहे हो नहीं देख रहे हो, ताकि हमें आइडिया लग सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।